नमस्ते। आज हम बात करेंगे हमारे माइंड के ऊपर। ये माइंड बहुत ही अद्भुत चीज़ है। ये हमें ताकत भी दे सकती है और हमें कमज़ोर भी बना सकती है। हमारे माइंड में ताकत है कि हम किस चीज़ के बारे में कैसे महसूस करते हैं, उसके बारे में कैसे फील करते हैं, और इस ताकत को यूज़ करना हमें आना चाहिए। मोस्ट ऑफन हमारे माइंड को आदत है कि वो हमें नेगेटिव डायरेक्शन में, दुख के डायरेक्शन में, उदासी में ले जाता है। हम गलत बातें सोचते हैं, गलत फील करते हैं और गलत रिएक्ट करते हैं। लेकिन अगर आप अपने माइंड को काबू कर सकें तो आप ये सीख सकेंगे कि हम उसे कैसे ताकतवर बना लें कि हमारी ज़िंदगी हमारे हिसाब से चले। एक बहुत ही ब्यूटीफुल स्टोरी है। एक गांव में सर्कस लगा, सारा गांव इकट्ठा हुआ वो सर्कस देखने के लिए। पच्चीस पैसा दे के लोग अंदर जाते थे। अ, पहला आदमी अंदर गया, बहुत एक्साइटेड कि मैं फर्स्ट हूँ, पहला आदमी गांव में जो सर्कस देखने वाला है। अंदर गया तो देखा पूरा तंबू खाली, वहां पे कुछ भी नहीं, कोई अरेंजमेंट नहीं, कुछ नहीं था। उसने सोचा ये एक बड़ी अजीब बात है। उसने आवाज लगाई, अरे किधर है सब लोग, हम सर्कस देखने आए हैं। तो एक बड़ा सा आदमी बाहर आया, उसने उसको बहुत पिटाई की, उसकी बहुत पिटाई की। वो कंफ्यूज्ड हो गया, ये हो क्या रहा है। इतनी पिटाई की और फिर बोला सर्कस में मजा आया ना। बहुत ही कंफ्यूज्ड ये आदमी तंबू के बाहर आया। सारा गांव पूछा कैसा था सर्कस, कैसा था सर्कस। अब उसे शर्म आई, मैं कैसे बोलूं कि अंदर जाके मेरी इतनी पिटाई हो गई। उसने बोला बहुत अमेजिंग था, हाथी तो इतना कलाकार था, जोकर ने तो इतना बढ़िया काम किया। बहुत बड़ा चढ़ा के स्टोरी बोली और फटाफट वहां से भाग गया। फिर अगला आदमी गया, अगला आदमी गया तो उसने फिर वही देखा कि खाली तंबू, खाली तंबू देख के वो भी घबरा गया। उसने भी पूछा, फिर उसकी पिटाई हुई। अब वो शौक रह गया कि पहले वाले ने तो इतनी सारी चीजें देखी थी और मेरी तो पिटाई हो गई, बाहर जाके क्या बोलूंगा कि इस आदमी ने मुझे पीट दिया। उसने भी बाहर आके यही बताया, बड़ा अमेजिंग सर्कस है, बहुत मजा आया। ऐसे कर करके पूरा गांव सर्कस देखा <laughs> यानी कि पूरे गांव की पिटाई हो गई। हम हमेशा ये यकीन करते हैं कि दूसरा जो अपनी जिंदगी के बारे में हमें शेयर कर रहा है, बता रहा है, दिखा रहा है, वही उसकी हकीकत है। आजकल तो Instagram, Facebook का ज़माना है और उस पे हम अपनी बेस्ट फोटो डालते हैं, लेकिन हमारे बच्चे, हम ये यकीन कर लेते हैं कि ये ही उस आदमी की ज़िंदगी है और मेरी ज़िंदगी इतनी अच्छी नहीं है, मेरी ज़िंदगी में इतने दुख है, मेरी फ़ोटो इतनी सुंदर नहीं आती।
लेकिन आज मैं भी वीडियो डालती हूँ Instagram पर, मुझे मालूम है कि वो एक एक फ़ोटो एक एक वीडियो के लिए कितनी बार क्लिक करने पड़ते हैं, कितने टेक्स लेने पड़ते हैं। इतना आसान नहीं है एक अच्छी फ़ोटो खींचना। सो, इसी तरीके से हमारा माइंड हमें एक दुनिया दिखाता है, एक दुनिया जो हमारी दुनिया से बहुत अलग है, जो एक्चुअली चल रहा है उससे एकदम अलग है। लेकिन जो माइंड हमारी दुनिया हमें दिखाता है हम उसी पे यकीन कर लेते हैं, उस पे यकीन करके फिर हम आगे बढ़ते हैं, हमारे रिएक्शंस होते हैं। आज लॉकडाउन के समय में भी काफ़ी, क्योंकि हम लोग सब बंद थे अपने घरों में, परिवार के साथ छोटी-छोटी स्पेसेस शेयर कर रहे थे, बहुत परिवारों में अनबन भी हुई और प्यार भी बढ़ा। इसका क्या खेल है? क्यों कहीं पे ये जमा कहीं नहीं जमा? क्योंकि कुछ लोग अपने माइंड का विक्टिम हो गए। ये सोच, बहुत ज़्यादा सोच डाल के हर चीज़ में, हर जगह पे अपनी माइंड की सुनने से हम उसके ही स्लेव बन जाते हैं, हम उसके नौकर बन जाते हैं। लेकिन हमें क्या करना है? हमें हमारे माइंड पे काबू पाना है। आज हमारा माइंड हमारी बात सुनना चाहिए, हम उसकी बात ना सुने। लेकिन वो वही सोचेगा, वो वही सुनेगा जो हम सुनते हैं। तो अगर हमने हमारा वक्त एक्चुअली नेगेटिव चीज़ें, बुरी बातें, किसी का बुरा भला सोचने में डाल दिया है, तो हमारा माइंड भी वही सोचने वाला है, वही चीज़ें हमें याद दिलाने वाला है। बार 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 रिपीट पे हम वही काम करने वाले हैं जो हमें नहीं पसंद है। एक ह्यूमन नेचर की टेंडेंसी होती है कि जो चीज़ गलत है, जो चीज़ नहीं मिल रही, हमारा सारा फोकस उसी पे चला जाता है और जो मिल रहा है उस पे हम कभी ध्यान नहीं देते। हम कितना टाइम स्पेंड करते हैं बुराइयों की बात करने में। ऐसा नहीं, मेरे शरीर में यहाँ दर्द है, आज मेरा हाथ दुख रहा है, आज मेरा सर दुख रहा है, आज खाने में नमक कम था, आज घर में ये नहीं हुआ, आज ऑफिस में उसने ये काम नहीं करा, उस पे फोकस करते रहते हैं। क्या कभी इस पे फोकस करते हैं, हाथ दुख रहा है लेकिन बाकी शरीर तो बहुत अच्छे से काम कर रहा है। आज मैं हाथ को आराम दे देती हूँ लेकिन मेरा बाकी शरीर अच्छा चल रहा है, खा रहा है, पी रहा है, एंजॉय कर रहा है, उस पर मैं थोड़ा ध्यान दे के थैंक यू बोल दूँ। क्या मैं कभी ये सोचती हूँ कि खाने में नमक कम है लेकिन ये सारा खाना मेरे लिए बना है, नमक तो मैं ऊपर से डाल ही सकती हूँ। क्या मैं कभी ये सोचती हूँ कि घर में एक काम नहीं हुआ है बट बाकी सौ काम कितने अच्छे से चल रहे हैं? क्या मैं उसमें अपना ध्यान डालती हूँ? नहीं डालती हूँ। इसीलिए मेरे पास मेरा माइंड मुझे यही खबर ला के देता है, क्योंकि इस खबर में आपको मजा आता है, मैं आपको और ला के देता हूँ, ये भी काम नहीं हुआ है, ऐसा भी चल रहा है।
अपने माइंड को ट्रेन करना है अपने को कि आज वो हमारा माइंड अच्छी बातें सोचे, थैंक यू बोले कि चलो नमक कम है पर इतना सारा खाना बन तो गया, अच्छे से बन गया, मुझे खाने को मिल रहा है। कितने लोग, कितने पीड़ित लोग हैं जिनको खाने को, रहने को, पहनने को नहीं है, लेकिन आज मैं फॉर्चुनेट हूँ कि मेरे पास ये सब चीज़ें हैं। तो एक gratitude की फीलिंग, एक gratitude एक्सप्रेस करना, बोलिए अपने मुंह से, अपने मुंह से बोल के कान तक जाने दीजिए बात। मन में फील कर लिया हमने थैंक यू, उससे थैंक यू नहीं फील होता। बोलिए अपने मुंह से, अपने कान को ही सुनाइए, किसी को जगत में जाके बोलने की जरूरत नहीं है। हमें अपने कान को ही सुनाना है कि हम ग्रेटफुल हैं, हम ब्लेस्ड हैं, हम थैंकफुल हैं कि हमारे पास ये सौ चीज़ें हैं। छोटी छोटी बातों को लेके जो हम बोलते रहते हैं ना सबको, तो वो हमारा कान बड़े अच्छे से सुन रहा है और हमारा माइंड उसे फीड करके उस पर ऑपरेट कर रहा है। लेकिन वहीं पे अगर आप अपने माइंड को अच्छी बातें सुनाएंगे तो वो उसी तरह इसके ऑपरेट करेगा। हमारा माइंड क्या है? एक जंगली एलिफेंट की तरह है। एक हाथी, एक क्रेजी हाथी ना पूरा जंगल डिस्ट्रॉय कर सकता है, उसमें इतनी ताकत होती है और हमारे माइंड में यही ताकत है। और आज इस लॉकडाउन, कोविड, ये मुश्किलों के समय में इस जंगली हाथी को कंट्रोल करना इतना इम्पोर्टेंट है। आज बच्चे भी इसका विक्टिम हो रहे हैं क्योंकि सही विचार उनको नहीं मिल रहे हैं, सही गाइडेंस नहीं मिल रहा है, वो लॉक्ड है, फ्रस्ट्रेटेड है, उनको एक्सपीरियंस नहीं हो रहा है जो उनको चाहिए है। सो, उसके कारण बच्चे भी आज बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो गए हैं। पेरेंट्स, एम्प्लॉयज़, एम्प्लॉयर्स जो काम पे जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, सबके यहाँ दुख हो रहा है, चिंता हो रही है। क्यों? क्योंकि आज हम अपने आप को मोटिवेट नहीं कर पा रहे, हम अपने आप को वो पॉजिटिव थॉट नहीं फीड कर पा रहे हैं। ये पॉजिटिव थॉट कैसे आएगा? सही बातें पढ़ने से, सही लोगों से बात करने से, सही चीज़ें देखने से। आप अपने माइंड को क्या फीड करते हैं? हम घंटों बिता देते हैं नेटफ्लिक्स पे बिंज वॉचिंग के नाम पे, लेकिन ये बिंज वॉचिंग आपको कैसे कंट्रीब्यूट कर रही है? आप जिस विचार से सोते हैं उसी विचार से उठते हैं। तो रात को सोने के पहले अगर ये सब हमने वीडियो वगैरह देख लिए तो उससे हमें क्या कंट्रीब्यूशन मिला? उठने के बाद हमने कैसा रूटीन फॉलो किया? सो, इस पे काम करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप सही वे में, सही रूटीन से उठते हैं, सोते हैं, सही विचार अपने माइंड को फीड करते हैं, तो माइंड ऑटोमेटिकली प्रोग्रेसिव वे में ऑपरेट करता है।
एक बहुत ही बढ़िया बात मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी कि हमारा माइंड नेगेटिव थॉट या नेगेटिव परसेप्शन की तरफ कैसे जाता है। जब हम हमारी खुद की फर्स्ट वचन नहीं सुनते हैं, हमारा फर्स्ट विचार को एक्नॉलेज नहीं करते हैं, तब हमारा माइंड नेगेटिव थॉट की तरफ चला जाता है, तब हमारा माइंड गलत सोचने की तरफ चला जाता है। जैसे कि रात को एक कपल सो रहा था और उनका बच्चा उठ के रोने लगा। तो पहले पापा की नींद खुल गई, तो हस्बैंड ने सोचा कि अरे बच्चा रो रहा है, तो वो उठने ही जा रहा था कि रुक गया और एक मिनट सोचा कि अरे ये मेरी वाइफ तो उठी नहीं, इसने उठना चाहिए, बच्चा रो रहा है, इसका काम है उठना, ये क्यों नहीं उठी? फिर ये दिन भर क्या करती होगी, अगर इसको बच्चे की रोने की आवाज़ ही नहीं आ रही तो ये कैसी माँ होगी? और विचारों की चेन चालू हो गई। अब उनका फर्स्ट थॉट क्या था? बच्चा रो रहा है, मैं उठ को उठ के उसे ले लूं। लेकिन सेकंड थॉट ने रोक लिया। सेकंड थॉट ने कहा ये मेरा काम नहीं, मैं तो दिन भर कमाता हूँ, दिन भर यहाँ वहाँ जाता हूँ, तो मेरा काम नहीं है रात को उठ के बच्चा संभालना, इसका काम है, ये क्यों नहीं उठी अभी तक? और इस तरीके से हमारे विचार चालू हो गए। फिर हम सामने वाले के लिए परसेप्शन क्रिएट कर लेते हैं। हमने तो ये सोच ही लिया कि अच्छी माँ नहीं होगी, दिन भर क्या करती होगी, रात को इसकी नींद ही नहीं खुल रही, बच्चा रो रहा है, तो परसेप्शन क्रिएट कर लिया। उसके बाद हम विक्टिम रोल में चले जाते हैं कि हमारे साथ, हमारे ऊपर इतने दुख हैं कि ये मेरे साथ भी ऐसा ही करती है, इसने पिछले टाइम भी ऐसा ही किया था, ऐसा हुआ था, वैसा हुआ था, और खुद को विक्टिम डिक्लेयर करके उसको जस्टिफाई करने के लिए फिर लोग इकट्ठा करते हैं। फिर लोग इकट्ठा करते हैं, उनको हमारी सेम बातें शेयर करते हैं, बताते हैं और फिर उनसे सहानुभूति कलेक्ट करते हैं। और एक छोटा विचार, एक सेकंड थॉट कितना बड़ा हो जाता है। अब वो सहानुभूति कलेक्ट कर करके कर करके हम ये पक्का कर देते हैं कि ये आदमी ऐसा ही है, और इस वजह से अब उसके बारे में परसेप्शन चेंज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। बट वो सामने वाले को भी ये समझ आता है कि आपका उनके प्रति क्या परसेप्शन है, क्योंकि वो उसे फील करते हैं। हम लोग हमसे हमारे वर्ड्स पे रिएक्ट नहीं करते, लोग हमसे हमारी फीलिंग पे रिएक्ट करते हैं कि आप उनकी तरफ क्या फीलिंग फेंक रहे हैं। सो, वो सामने वाला वो फीलिंग पकड़ लेता है और फिर ये साइकिल चालू हो जाता है, मिसअंडरस्टैंडिंग्स, रॉन्ग इंटरप्रिटेशन, सब चीज़ों का। तो अब क्या करना चाहिए? अपने फर्स्ट थॉट पर रिएक्ट करना चाहिए। अपने फर्स्ट थॉट पर रिएक्ट करिए, अपने आप से ऑनेस्ट रहिए, अपने वचन से ऑनेस्ट रहिए कि अच्छा बच्चा रो रहा है, मैं उठ के एक बार देख लूँ।
क्योंकि जब हम फर्स्ट थॉट को अपने सुनते हैं ना, वो हमारे अंदर की सच्ची वाणी है और सेकंड थॉट वो हमारा शैतान है कि हमको रोक रहा है सही काम करने से। सो, अपने फर्स्ट थॉट को सुनिए एंड फर्स्ट थॉट को सुनकर उस पर एक्ट कीजिए। नाउ फ्यू पॉइंट्स जो मैं रिवाइज करना चाहूँगी कि हमें अपने माइंड को कंट्रोल करना है। माइंड को क्यों कंट्रोल करना है? कि वो एक परसेप्शंस बनाता है, हमें एक्ट करने पे मजबूर करता है, नेगेटिव की तरफ खींचता है और फिर वो हमारी सच्चाई बन जाती है, वो हमारी हकीकत बन जाती है। तो उस पर कैसे काम करेंगे? सही लोगों से मिलना है, सही लोगों से बातें करनी है, जो लोग आपकी लाइफ में कंट्रीब्यूट करते हैं, जो लाइफ लोग आपकी लाइफ को आगे बढ़ाते हैं, उसको बिल्ड करते हैं, उन लोगों से सही बातें सुननी है, अपने कान को अच्छी चीज़ें सुनानी है, जैसे थैंकफुल की प्रैक्टिस करनी है, अच्छी चीज़ें सुनिए। कितनी सारी वीडियोस हम देखते हैं दिन भर में बिंज वॉचिंग के नाम पर, तो कुछ अच्छा भी देखिए, कुछ positive thoughts, कोई सही टॉपिक के ऊपर चीज़ें बनी हुई, अच्छी रीडिंग करिए, सही चीज़ों के बारे में स्टडी करिए। स्पेशली ये लॉकडाउन के टाइम जब आपको समय है, आप फिगर आउट कर रहे हैं कैसे आगे बढ़ना है, कुछ अपने आप को सिखाइए, कुछ नया सीखिए, अपने आप में एक डेवलपमेंट क्रिएट करिए। सही चीज़ें पढ़ेंगे, सही चीज़ें सीखिए। uh, मेरे पास एक क्लाइंट थे जिन्होंने शेयर किया कि उनका जॉब चला गया लॉकडाउन के वजह से, लेकिन उन्होंने फिर वो टाइम डिजिटल मीडिया के सब नुआंसेस सीखने में डाल दिया एंड उसकी वजह से उनको मच बेटर जॉब लग गई और much better skill, much better pay scale, सब कुछ। पर उन्होंने कहा कि अगर ये नहीं होता था सिचुएशन मेरी लाइफ में तो मैं मेरे ही जॉब में अटका रहता, क्योंकि लाइफ चल रही थी, कुछ ज़रूरत ही नहीं थी नया सीखने की। बट एक्सपीरियंस आने से, एक सिचुएशन आने से उन्हें नया कुछ सीखने का मौका मिला, उन्होंने वो अपॉर्चुनिटी पकड़ी, सीखा और अपने आप को डेवलप किया। आप घर पे भी बैठे हैं आज, आ, हम सोचते हैं कि अब तो बड़े हो गए, लाइफ निकल गई, अब क्या सीखना। लेकिन आज के टाइम में हम जितना सीखते रहेंगे, हम अपनी नेक्स्ट जनरेशन से उतना कनेक्टेड रहेंगे। कितनी चीज़ें हैं सीखने को, कितनी स्किल्स हैं अडॉप्ट करने के लिए। आज अगर इंटरनेट यूज़ करना नहीं आता था तो इंटरनेट करना सीख लिया, वीडियो कॉल कर रहे हैं या जूम पे मीटिंग्स करते हैं, सब करते हैं। तो ये छोटी-छोटी स्किल्स अपने बास्केट में हम ऐड करते रहें तो हमें भी अपने आप पर गर्व होता है। जब हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है, जब हमें प्राउड फीलिंग आती है, तो ऑटोमेटिकली हम पॉजिटिव फील करते हैं, क्योंकि हम अपने समय के साथ कुछ अच्छा कर रहे हैं।
हम उसे कहीं सही जगह कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, हम अपने अंदर स्किल्स डाल रहे हैं कि कल कोई पूछे तो हमें आता है, हम उसे सिखा सकें। जब हमें नहीं आता है तो हम खुद एक डिपेंडेंसी के मोड में चले जाते हैं, कॉन्फिडेंस कम हो जाता है, खुद के बारे में एक अच्छी फीलिंग नहीं आती है और फिर बड़ा लो सा लगता है। तो अपनी लाइफ पर ग्रिप पकड़े रहिए, सीखते रहिए, सीखने की खिड़की खुली रखिए, उसी से आपकी ग्रोथ होगी। एंड फोर्थ थिंग इज, अपने माइंड को हमें कंट्रोल करना है, हम उसके बॉस हैं। तो अगर आपके पास कोई रॉन्ग विचार आ रहा है, आपको बेचैन फील हो रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, दो काम आप कर सकते हैं। एक, जो आपको चाहिए या तो उसे जाके अचीव करिए, उसकी तरफ काम करिए, उसके लिए प्लान बनाइए, उसकी तरफ आगे बढ़िए। और अगर नहीं कर सकते हैं उसे एक्सेप्ट करिए और अपने माइंड को पॉजिटिव थॉट से इन्फ्यूज करिए कि ये ऐसा है, ऐसा करना है, कंट्रोल करना है उसे पॉजिटिव विचार देके। जो चाहिए उसकी तरफ बढ़े, नहीं बढ़ सकते, लिमिटेशन है तो इस सिचुएशन में क्या कर सकते हैं उस पे फोकस करिए। डोंट फोकस ऑन क्या नहीं हो रहा है। हमारा focus should always be on the थाली जो लगी हुई है, उसमें इतनी चीज़ें सर्व हो गई हैं, नमक तो आप खुद से कभी भी डाल सकते हैं। थैंक यू. आई होप आपको इसमें से कुछ पॉइंट्स ऐसे मिले होंगे जिसे आप आज ही अप्लाई कर सकते हैं, बल्कि अभी अप्लाई कर सकते हैं। और इस लॉकडाउन, कोविड, बंधन के एक्सपीरियंस को पूरा चेंज करके एकदम पॉजिटिव वे में आगे बढ़िए and have a wonderful day. नमस्ते।